सूपरमैन एक कालपनिक चरित्र है ऐसा इंसान जो पलग जपकते यहां से बहाँ चला जाए जिस केस में याचिका करता और सरकार एक तरफ एक तरह की दलील दे रहे थे वहां तो सुप्रिम कोर्ट से उन्हें रिलीफ मिला समाज में लोक संत्र के लिए सबसे जरूरी भाशा को भी खत्न किया जाए उसकी जगह ट्रोल की भाशा आ चुकी है सियासत के दुनिया में अपने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी सूपरमैन साबित हो रहे है अज जरा जरा सी बात पर लोक तंतर को खत्राए में बताया जाना आम हो गया है अपने अपने तरीके से लोग इसकी व्याख्या करने में लगे है लोग भारत के उसी लोक तंतर को खत्रे की बात कर रहे हैं जहां कर्स में डूबा किसान आत्मत्या करने को वे गरीब भूखे पेट सोने को आज भी मस्पूर है यहां जब कंगना का ओफिस बुल्डोजर से तोड़ा गया उसे भी लोग तंतर की हत्या बताया गया सवाल यही है कि क्या सच में अब लोग तंतर खत्रे में है इसका जवाब आज के हलाब से जानने की कोशिश करते हैं E.I.E.U. यानि के Economist Intelligence Unit द्वरा डेमुक्रिय से इंडेक्स के आंकड़े जारी किये गए उसके मताबिक भारत 51 स्थान पर आ गया है और 10 पायदान नीचे गिर गया है यानि पिछले साल भारत 41 स्थान पर था पहले बात करते हैं मीडिया की जो की लोग तंतर का चौधा स्थम भी कहा जाता है पिछले कुछ समय से मीडिया सत्ता में बैठी सरकार के सिर्फ गुनगान ही गाता दिखाई दी रहा है और उसकी तारेश भी खुल कर करता दिख रहा है अपने फैसलों से सर्फराइज देना नरेंदर मोदी की फितरत है वो ऐसे कदम उठाते हैं जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता इसलिए कहते हैं रिस्क के आगे मोदी है आपको दिखाते हैं देश की सियासत में गहरी चाप छोड़ते प्रधान मंतरी मोदी के सेंस उफ हूमर पर ये स्पेशल रिपॉर्ट सूपरमैन एक कालपनिक चरित्र है ऐसा इंसान जो पलत जपकते यहां से बहां चला जा सियासत के दुनिया में अपने प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी भी सूपरमैन साबित हो रहे हैं हाल ही की कुछ घटनाओं की बात करें तो उस शांत केस में मीडिया की भूमिका किस तरह की थी ये तो पूरे देश ने देखा एक मुद्ध को मीडिया बार बार दिखाता रहा है और अभी भी जारी है इस सब के बीच किसानों का अंदोलन शुरू हुआ केंदर सरकार द्वारा लाई तीन अध्यादेशों के खिलाफ एक तरफ केसानों का ग्रोश विपक्ष भी केसानों के साथ सरकार के लोचना करने में लगा था और ऐसे बीच मीडिया सरकार के बचाव में उत्रा रहा विरूदी दोलों का अल्जाम है कि इस तरह से एपी एमसी यानी मंडिया खतम हो जाएंगी मंडिया खतम हुई तो किसानों को मिनिममम सपोर्ट प्राइस एमसी नहीं मिलेगा लेकिन आज नरेन मोदी ने साफ साफ कहा ये सब जूट है बेकार की बाते हैं मैं प्रधान मंतरी मोदी की तकलीफ समझ सकता हूँ उन्होंने किसानों की भलाई के लिए विधिक तयार किये लेकिन किसानों के मन में तरह तरह के शक पैदा किये गए और किसानों को कहा जाएगा कि अब आप बरबाद हो जाएंगे इस नए कानून के बात पंजाब के किसानों के बीच अभी इन तीनों बिलों को लेकर कई तरह के सवाल है और जाहिर है पंजाब के जो किसान होंगे या देश बर के जो किसान है वो इतने पढ़े लिखे नहीं हैं कि इन कानूनों को ठीक से समझ सके किसानों की बात सुनेंगे तो आपको साफ साफ समझा जाएगा किसानों ने न तो बिल पा है ना उन्हें बिल के बारे में कोई जानकारी दी गई है ना उन्हें ने कानून के बारे में बताया गया है किसानों को उतनी ही बात बताए गई जितनी विरोधी दल्किया रहे हैं अगर हम प्रेस फ्रीडम इंडेक्स यहने की मीडिया की अजादी की बात करें तो हमारे देश का स्थान 142 में स्थान पर है यहां भी हम दो कदम नीचे गिरे हैं पिछले साल से इसके लावा जूडिशरी भी हमारे चाल पिलरों में से एक गिनी जाती है कोट जो मुद्धे महत्वपूरन नहीं हैं उन पर खुद ही संग्यान लेकर कारवाई शुरू कर देता है और जो मुद्धे जरूरी होते हैं उन पर देरी करता रहता है ऐसा एक उधारन हमें परशान भूशन के केस में देखने को मिला परशान भूशन को नयाई पालिका के प्रति उनके दो अपमानेजनक क्वीट के लिए अगर बात करें जो सरकार के करीबी होते हैं उन्हें कोट से जल्दी रहत मिल जाती है और जो नहीं उन्हें अधालतों में सालों तक घर सीटा जाता है इसके बारे में अधिकत जानकरी दी वरिष्ट पत्रकार अजीत अंजम ने यह अपुर विश्वनाथन की खबर है इंडियन एक्सप्रेस में इस खबर में कहा ये गया है इस खबर में क्या है कि सुप्रिम कोट में 10 ऐसे केसे जाए फ्री स्पीच के उन केसे को अगर विश्वलेजन करें तो पाएंगे कि जिस केस में स्टेट और पेटिशनर याचिका करता और सरकार एक तरफ एक तरह की दलील दे रहे थे वहां तो सुप्रिम कोट से उन्हें रिलीफ मिला लेकिन जिस केस में स्टेट मतलब सरकार एक तरफ और याचिका करता दूसरी तरफ वहाँ याचिका करता को रिलीफ नहीं मिला ज्यादातर केस में अरनब गोस्वामी ने किस अपरिल को टीवी शो में सोनिया गांधी और पाल घर के बारे में बहुत कुछ कहा था 19 मैं को सुप्रिम कोट से अरनब को बड़ी राहत मिल गई यह इंडियन एक्सप्रेस की खबर है गोस्वामी नुपूर शर्मा और देवगन के ठीक उलट विनोद दुआ के मामले में भी सुप्रिम कोट ने हिमाचल में दर्ज मामले में क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन पर स्टे करने से इनकार कर दिया भारत में चुनाव में जिस तरह की अभद्र भाशा का प्रियोग किया गया वया पत्ती जनक था जो लोग सरकार के खिलाफ बोलते हैं उन्हें या तो राष्ट विरूती पता दिया जाता है या फर उन पर यूए पिय लगा दिया जाता है जम्मू किश्मीर के पत्रकारों पर सरकार द्वारा यूपिय लगाया गया इसके लावा डॉक्टर कफील खान उन पर भी एनसे लगाया गया था पर कोट के अदेश के बाद उन्हें रहा कर दिया गया है हाल ही में एक भाशन की वज़ा से उमर खालित की भी गिरिफतारी हुई है पर दूसरी तरफ कपल मेश्रा अनुराग ठाकुर्प जैसे लोगों पर सरकार क्यों चुप है उन पर कोई कारवाई क्यों नहीं करती एंडी टीवी के वरिष्ट पत्रका रवीश कुमार ने अपने शोव में लोगतंत्र के मुद्धे पर बात की और अधिक चानकरी भी दिए इस साल लोगतंत्र को लेकर दो रिपोर्ट आई है एक रिपोर्ट नियॉरकर मैंगजीन में छपी है Freedom House नाम की अमेरिका की संस्था की है जो कहती है कि पिछले 14 साल से आजादी में लगातार गिरावट आ रही है 2019 में 64 ऐसे देश थे जहां पर नागरिक अधिकारों पर सिविल लिबर्टीज पर अंकुष लगा दिया गया सिर्फ 37 देश ही थे जहां इस्थिती बहतर हुई नागरी का अजादी में कमी आने वाले देशों में भारत का भी नाम है और इस रिपोर्ट में अमेरिका के बारे में भी कोई बहुत अच्छी बात नहीं कही गई है तो संस्थाएं ही नहीं समाज में लोक तंत्र के लिए सबसे जरूरी भाषा को भी खत्म किया जा रहा है उसकी जगा ट्रोल की भाषा आ चुकी है गाली धमकी और भीड की भाषा बोलने कि इस नहीं विवस्था में शालिंता, विवेक और विचार का कोई स्थान नहीं है आईटी सेल, न्यूज चैनल और ऐसे निताओं की भाषा उदंड और खदरने वाली हो गई है हमने पिछले समय में देखा कि स्टूडेंस ने लगातार आवाज उठाई पहले JEE और नीट को लेकर इसके बाद SST और रेलवेज की परिक्षाओं को लेकर और सरकार पर दवाब भी बनाया जिसके चलते स्टूडेंस को कुछ सफलता भी हासिल हुई इसके बाद स्टूडेंस ने बेरोजगारी के मुद्दे पर ताली थाली बजाई और सरकार तक अपनी अवास पहुँच जाने की कोशिश की इसके लावा मुदा करोना का भी है जिसके वज़ा से लॉकडाउन हुआ था लेकिन एस सब पर चर्चा बंद है खैर ये तो कुछ खटनाओं का दिकर हमने किया जो चल रही है आगे भी हम इस पर बात करते रहेंगे ब्यूरो रिपोर्ट पंजाब टूरे टीवी